मैं yoggi hemduttgirii, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है, आप सभी को बहुत बहुत प्रेम। दोस्तों, ये जो कहानी है कबीरदास जी से संबंधित है और तांत्रिकों से संबंधित है। ये बांग्लादेश की एक प्रमुख घटना जो कि कबीरदास जी के साथ तांत्रिकों के संबंध में घटी, जहाँ पर कि एक तांत्रिक जो कि कबीरदास जी पर काल भैरव जी का प्रयोग करते हैं और वो किस तरह से काल भैरव भी पराजित होते हैं। महान शक्तियों के स्वामी शिवांश शिव की साक्षात स्वरूप काल भैरव राम की शक्तियों के सामने कैसे पराजित होते हैं, तो वो आप इस कथा में जानेंगे। एक बार राम प्रचार के लिए कबीरदास जी एक स्थान पर रामधुन में लगे हुए थे और ध्यान मग्न थे। उन्हें पता नहीं था कि उनके साथ जो प्रचार के लिए संत आए हैं उनके बारे में। यकायक कोलाहल हुआ तो कबीरदास जी का ध्यान भंग हुआ। अभी तो कबीरदास जी बंगाल के जादू के बारे में सुना ही था कबीरदास जी ने, जहाँ के तांत्रिक प्रयोगों का, लेकिन आज कबीरदास जी को उनसे प्रत्यक्ष उन्हें देखने का अनुभव हुआ। कबीरदास जी ने देखा कि उनकी संत मंडली जो कि राम प्रचार के लिए उनके साथ गई थी, संत मंडली को घेर कर जल की जल की ऊंची ऊंची लहरें उठ रही थीं। यही नहीं, इस जल की लहरों से आग की लपटें भी निकल रही थीं। इस आश्चर्यजनक घटना को देखकर सभी बहुत चक्के और स्तब्ध थे। पानी और आग में तो बैर है, फिर पानी और आग एक साथ कैसे? साधुओं की घबराहट का कोई अंत नहीं लग रहा था। पानी और अग्नि की ऊंची ऊंची लहरों के द्वारा वे अब निकले कि तब। कबीरदास जी के प्रमुख शिष्य श्रुति गोपाल दौड़े हुए कबीरदास जी के पास पहुंचे। भगवान कुछ करें वरना ये साधु घबरा कर ही मर जाएंगे, इनका कुछ नहीं होगा। कबीरदास जी ने उन्हें आश्वासन दिया, यह मात्र माया का खेल है, इससे मात्र भय होता है, कुछ बिगड़ता नहीं है। पर श्री श्रीमन इन्हें कौन समझाए, ये तो भय के मारे मरे जा रहे हैं, कुछ कृपा हो। श्रुति गोपाल अधीर होकर बोले, अच्छा जाओ, सब ठीक हो जाएगा, कबीर ने कहा और ध्यानस्थ होकर अपने राम का स्मरण करने लगे। कुछ ही देर में ना आग का पता था ना पानी का। साधु जो भय से मरे जा रहे थे शांत हुए, पर दूसरे ही क्षण उन पर पुनः विपत्ति आ पड़ी। उन्होंने देखा कि उन्हें घेर कर भयानक काले कुत्ते खड़े हैं। वे लगातार ऊँचे स्वरों में भौंकते जा रहे थे और उनकी लाल लाल लपलपाती जीभें तथा चमचम चमकते दांत उनमें भय भरे जा रहे थे। साधुओं को लगा कि उन कुत्तों ने उनकी अतड़ियाँ अब निकाली कि तब। श्रुति गोपाल फिर दौड़े आए। भगवान, साधुओं पर पुनः विपत्ति आ गई। भयानक कुत्तों के भय से उनकी जान निकली जा रही है। वे पीपल के सूखे पत्तों की तरह कांप रहे हैं। कबीर बोले, वे मूर्ख हैं, व्यर्थ में इतना घबराते हैं। यही बात थी तो उन्हें मेरे साथ लगना ही नहीं था। गलती मेरी ही है, मैंने कच्चे घड़ों को पक्का समझकर अपने साथ कर लिया। अब इस गलती का मूल्य तो चुकाना ही पड़ेगा। कबीर साहब, कबीरदास जी फिर से ध्यान में बैठे और फिर कुछ देर में आँख खोल दी और उन्होंने कहा, श्रुति गोपाल जी से कहा, जाओ राम का नाम लेकर अपने संत मंडली के चारों ओर एक रेखा खींच दो और साधुओं से बोलो कि वे शांति से बैठें, कोई भी कुत्ता उस रेखा के अंदर नहीं प्रवेश करेगा। श्रुति गोपाल ने ऐसा ही किया। कुछ देर के पश्चात पश्चात कुत्ते भौंकने थक गए और फिर गायब हो गए। साधुओं की जान में जान आई, पर उनकी विपत्ति का कोई अंत नहीं था। थोड़ी ही देर के पश्चात उनके चारों ओर भयानक चक्रवात उत्पन्न हुआ। जोरों से आंधी के कारण बड़े बड़े वृक्ष मूल से उखड़ने लगे और उस भीषण चक्रवात की चपेट में पड़ आसमान में उड़ने लगे। धूल की दीवारें खड़ी हो गईं, जमीन आसमान एक होने लगे। साधुओं को लगा यह असामान्य चक्रवात उन्हें ही आसमान की ऊंचाइयों में ले उड़ेगा। श्रुति गोपाल जी फिर श्रुति गोपाल जी से फिर उन्होंने संतों ने कहा, पंडित पंडित जी हमारी जान बचाइए, हम मुफ्त में मारे जा रहे हैं। कैसे आप सबों को तो इस चक्रवात से अभी तक छुआ नहीं, जब हम आसमान में ही उड़ जाएँगे तो आप क्या करेंगे? ऐसे भी इस बार कुछ नहीं कर सकता। क्यों? भयग्रस्त साधुओं ने पूछा। चक्रवात आता जा रहा था। सदगुरु आपकी अकल्पनीय कायरता और अनावश्यक भय से क्रोधित हो गए। ये सोच रहे हैं कि उन्होंने अपने अनुयायियों के चयन में भारी भूल की है। कैसे? वह ऐसे कि आप लोगों ने यह अपेक्षा कदापि नहीं की थी कि आप महज जादूगरी और माया प्रसूत सामान्य घटनाओं से भय भयभीत हो त्राही त्राही करने लगेंगे। आप लोगों को उन्होंने पूर्णतया परिपक्व समझा और आप निकले मिट्टी के कच्चे घड़े। वे आपके व्यवहार पर क्षुब्ध हैं। मैं उनके पास पुनः जाने का साहस संजोने में स्वयं को सर्वथा असमर्थ पा रहा हूँ।
तब तो हम लोग बेमौत मारे जाएँगे। साधु धैर्य खोकर बोले, चक्रवात अब पास आया कि तब। कई साधु तो बिलक बिलक कर रोने लगे। यह सब आप लोगों के लिए अशोभनीय है, सर्वदा अयोग्य है। यह आचरण सदगुरु कबीर के शिष्यों अनुयायियों के लिए ऐसे भी मृत्यु से भयभीत होने का पाठ सदगुरु ने हमें कभी नहीं पढ़ाया। सदगुरु ने गीता पढ़ी हो या नहीं, पर उसकी इस उक्ति को के सार्थक है कि जिसने जन्म लिया है वह मरण को भी प्राप्त होगा और जिसकी मृत्यु होगी होती है उसका जन्म भी असंभावी है। सती गोपाल जी एक जो है कबीर के बहुत ही अत्यंत निकट के साधु थे। आप पर, परम प्रकांड एवं पारंगत विद्वान थे। संत श्रुति गोपाल जी से बोले, कबीर साहब आपसे अधिक व्यवहारिक प्रेम करते हैं, वे आपकी बात मानते हैं, आप जाइए वो कुछ करेंगे। श्रुति गोपाल ने कह दिया, मैं सदगुरु को और कष्ट नहीं दूँगा, उनका ध्यान भंग होता है और वे रुष्ट होते हैं। श्रुति गोपाल ने कहा और देखा कि हम इस मध्य चक्रवात ने और भीषण रूप धारण कर लिया था, वह साधु मंडली की तरफ पहुँचने ही वाला था। आश्चर्य इस बात का था कि अभी तक वह साधु मंडली को चपेट में नहीं ले पाया था। श्रुति गोपाल ने इस पर फिर विचार किया और जो बात उनके समझ में आई कह दी, आप लोग कृपया इसी रक्षा पंक्ति के अंदर रहिए जिसे सदगुरु के कथानुसार हमने खींच रखी है। इसके अंदर चक्रवात नहीं आ सकता, जैसे वह कराल कुत्ते नहीं आए थे। साधुओं के साथ जान में जान आई और वे रेखा के केंद्र में आ गए। प्रायः एक दूसरे से सटकर बैठ गए। विहलता में राम राम चिल्लाने लगे। ठीक ही चक्रवात पंक्ति के बाहर ही उत्पात करता रहा, वह उसके अंदर नहीं आ सका। पर श्रुति गोपाल को लगा कि इस तरह चल नहीं सकता, प्राणों का मोह वस्तुतः सभी को होता है। अगर घोर तांत्रिक कालदेव कोई और भयान भव दृश्य उत्पन्न करने में सहायक हो गया तो वह समीप आए या नहीं, उसे देखते ही कितने भी साधुओं के प्राण अनंत पथ के पथिक हो जाएँगे। श्रुति गोपाल ने समस्या पर गंभीरता से विचार किया और साधुओं से कहा, आप लोग इसी तरह रहिए, मैं इस खेल को सदा के लिए समाप्त करके ही आता हूँ। साधु जहाँ के तहाँ स्थिर हो गए, पर उनमें से एक ने कहा, शीघ्र ही लौटिएगा, पता नहीं कब हम हमारे ऊपर संकट के नए मेघ उमड़ आए। शांत रहिए और सदगुरु तथा राम की शक्ति में आस्था रखिए। अगर हमें यह पता होता कि आप ऐसे भीरू प्राणी हैं तो हम आपको साथ लेते ही नहीं। हम दोनों एकाकी चले आते। आप लोगों की बात अलग है, क्यों भूलते हैं कि आप दोनों सिद्ध महापुरुष हैं। सदगुरु तो साक्षात नारायण के ही अवतार हैं, भले ही वे अवतारवाद के कट्टर विरोधी हों, और आपकी विद्वता और सिद्धि भी जगत प्रसिद्ध है। जहाँ तक हमारा प्रश्न है, हम तो मात्र साधक हैं। हमें भी अगर यह पता होता कि बंगाल का जादू सिर चढ़कर बोलता है तो हम बंग भूमि को दूर से ही प्रमाण प्रणाम कर लेते, इसके अंदर प्रवेश का प्रयास ही नहीं करते। श्रुति गोपाल ने कुछ उत्तर न दिया और एक बार पुनः कबीर साहब के पास पहुँचे। आओ श्रुति गोपाल आओ, तुम्हारे साधु पुनः अपने प्राणों को लेकर भयग्रस्त और सशंकित हो गए होंगे। यह कालदेव सचमुच भयानक तांत्रिक है, कबीर ने कहा। भगवान ने ठीक ही कहा, साधु पुनः त्राह त्राही कर रहे हैं। मैं उन्हें समझा बुझाकर रेखा के अंदर ही रहे कहकर आपके पास एक प्रार्थना लेकर आया हूँ। बोलो, तुम्हारी बात कब अमान्य की है मैंने? इस कालदेव का ही कुछ करना आवश्यक है। ये एक उपद्रव की समाप्ति अपितु शमन के पश्चात दूसरा और उससे अधिक भयानक संकट खड़ा कर दे रहा है। साधुओं का भले ही आपके होते कोई अहित ना हो, पर वे बार बार भयभीत होकर अपने प्राण ही विसर्जित कर बैठेंगे। क्या करें बोलो, कबीर ने कहा। कृपया कालदेव को यहाँ उपस्थित कर उन्हें राह पर लाइए, श्रुति गोपाल जी बोले। ये मेरे शक्ति की बात है। कालदेव पर भैरव की विशेष अनुकंपा है, वह उन्हीं के भरोसे यह माया जाल रच रहा है। और क्या, उसे हमारा बंग प्रवेश बुरा लगता है और उसे प्रतीत होता है कि हमारे आगमन से उसके अनुयायियों में घोर कमी आएगी। इसी कारण वह भयग्रस्त कर हमें यहाँ से वापस लौटने में विवश करना चाहता है। शायद वह आपकी प्रकृति और शक्ति से दोनों से अनभिज्ञ है। वह नहीं जानता कि पीछे मुड़कर देखना आपके स्वभाव में नहीं और भय पर आप कभी की विजय प्राप्त कर चुके हैं। अच्छा बोलो, क्या करें? मैं भी इस तांत्रिक के एक के बाद एक प्रयोग से तंग आ गया हूँ। साधु अगर विहल हैं तो व्यर्थ नहीं, ऐसी स्थिति में बड़े से बड़ा साधु भी साहस खो बैठेगा। श्रुति गोपाल ने कहा, कालदेव को कैद करके यहाँ लाइए। मैं काल भैरव का अपमान करूं? कबीर साहब बोले, उनकी मर्यादा को भंग करूं? अतः शक्ति तो उन्हें हमारे राम द्वारा ही प्रदत्त है। भैरव का मान भंग भगवान को अच्छा लगेगा? भैरव अपनी शक्ति का नाहक दुरुपयोग कर रहे हैं। एक सामान्य कपालिक इतना शक्ति संपन्न बना दिया है तो उन्हें भी मार्ग पर लाना आपका ही कर्तव्य है। कब आपने राम के सिवा किसी और देवी देवता को प्रश्न दिया है?
महत्व दिया है। वह तो ठीक है, देखो कुछ करता हूँ, तुम्हारी बात टाली भी नहीं जा सकती। इतना कहकर कबीर साहब समाधिस्थ हो गए। क्षण लगते ना लगते काल भैरव अपने भयानक रूप में प्रकट हो गए। एक खूंखार काले कुत्ते पर सवार कृष्णवर्णी भैरव की लाल लाल आंखें मदपान से दहकते अंगारों की तरह चमक रही थीं। उनसे विस्मृत स्फुलिंग कण दिशाओं में व्याप्त हो रहे थे। एक हाथ में खड़ग, दूसरे में रक्त से लबालब भरा प्याला पड़ा हुआ था। कहिए क्यों स्मरण किया? काल भैरव ने गर्जना की, मैं समाधि से उभरा। कबीरदास समाधि से बाहर आए। बड़ा बड़ी कृपा की जो आप पधारे। कबीर साहब ने कहा, कहिए क्या इच्छा है आपकी? भैरव ने ढंग गर्जन की। दूर स्थित साधुओं के भी कान के पर्दे फटते फटते बचे। मेरी कोई इच्छा नहीं, कबीर ने कहा, हमारे गुरु महाप्राण रामानंद जी के अनुग्रह से हमारा राम स्वयं मेरी आवश्यकताओं को जान जाता है और उनकी पूर्ति कर देता है। आपको भी तो आने को उसी ने प्रेरित किया है, वरना आप यहाँ होते। मैं शिवाज्ञा से यहाँ उपस्थित हुआ हूँ। काल भैरव का भैरव का अहंकार भरा स्वर। शिव भी तो राम के ही अधीन है। कबीर बोले, रामाज्ञा को तो शिरोधार कर शिव ने आपको यहाँ भेजा होगा। मैं स्वयं शिव संभत हूँ। शिव की अवमानना मेरी अवमानना है, मैं इसे कदापि बर्दाश्त नहीं कर सकता। आप अपना मंतव्य स्पष्ट करने, वरना हमें जाने की आज्ञा दें। मैं भला आपको आज्ञा देने वाला कौन होता हूँ? शिवाज्ञा ही ऐसी है कि मैं आपकी आज्ञा का पालन करूँ। यह शिवाज्ञा नहीं, रामाज्ञा है जो शिव की माध्यम से आप तक संप्रेषित हुई है। अगर इस बात को मानते क्यों नहीं? मैं राम के अलावा किसी की शक्ति को कोई आस्था नहीं रखता, सभी रामाधीन है। वही सही आप बोलिए। काल भैरव अपने भयानक कुत्ते से उतरकर कबीर के समक्ष आ खड़े हुए। उनका अहंकार एकदम यथावत था। बात स्पष्ट है, आपका भक्त यह कालदेव व्यर्थ हमारे लोगों को तंग कर रहा है, आप उसके कृत्यों पर रोक लगाइए। यह नहीं हो सकता, भैरव ने पुनः गर्जना की। क्यों? मैं केवल आपके शिष्यों से ही नहीं, आपसे भी रुष्ट हूँ। भला वह क्यों? आप उज्जैनी से होकर गुजरे हैं। हाँ, आपने वहाँ मेरे प्रसिद्ध मंदिर में आने का कष्ट किया, मुझे नमन निवेदित किया नहीं? आप बरसों से काशीवास कर रहे हैं। हाँ, मैं तो वहीं पैदा ही हुआ हूँ। आप वहाँ नहीं पैदा हुए, वहाँ पले पोसे। आप अपनी जन्म कथा मेरे मुंह से नहीं सुनना चाहेंगे। कालदेव का अहंकार मर्यादा का अतिक्रमण कर रहा था।
मैं भूतजीवी नहीं हूँ, वर्तमान में मेरा विश्वास है और मेरी आस्था। आप जो कहना चाहते हैं कहिए। काशी में इतने दिन रहते हुए भी आप कभी मेरे मंदिर में आए, मेरे समक्ष सिर झुकाया? आपको काशी का कोतवाल कहते हैं, कबीर ने कहा। आप ठीक कहते हैं, काल भैरव स्वर में बोले। तो मैं कोतवाल और हवलदार के समक्ष सिर झुकाने को बाध्य नहीं हूँ। जब मेरा सीधे संवाद सम्राट से है, उन्हें छोड़कर किसी के समक्ष मेरा सिर नहीं झुकता। मैं आप देवी देवताओं के अस्तित्व को मानता ही नहीं, कबीर ने खींच कर कहा। हमारे अस्तित्व को नकारने से हम विलुप्त हो जाएँगे। हम सदा से रहे हैं और सदा रहेंगे। अभी तो मैं आपके समक्ष सदेह खड़ा हूँ। आप किस बूते पर मेरे ना होने पर प्रश्न चिन्ह लगाते हैं? लोगों को दिग दिग्भ्रमित कर हम देवी देवताओं की उपेक्षा करा रहे हैं। यह होना भी कोई होना है भैरव देव। कबीर के होठों पे व्यंग आया। आप सभी पराधीन हैं, आप शिवाधीन हैं, तो शिव रामाधीन है। आप तो अधीनस्थ हैं। मैं आपकी इस स्थिति से सहानुभूति रखता हूँ, पर आपके अस्तित्व को नकारता इसलिए हूँ कि आप सभी देवी देवताओं के लिए कुछ नहीं होता। आप सभी अपनी अल्प शक्ति के लिए राम के ही ऋणी हैं। वह नहीं होता तो आपके शिव ही राम क्यों बचते? भैरव को इस बात का उत्तर नहीं सूझा। थोड़ी देर बाद वह बोले, मुझे विलंब हो रहा है, आप शीघ्र अपना मंतव्य प्रकट कीजिए। वह तो मैं कर चुका, आप अपने उपासक कालदेव को अंकुश दें। मैंने कह दिया यह नहीं होगा। मैं बदला आपके साधुओं से नहीं ले रहा, अपितु जैसा कहा वह आपके द्वारा निरंतर की गई मेरी उपेक्षा का प्रतिफल है यह। अर्थात आप कालदेव को नहीं रोकेंगे। क्रोध से अब क्रोध कबीर साहब को भी आने लगा। नहीं, फिर मुझे आपको रोकना पड़ेगा। मुझे बहुत तेजी से काल भैरव ने अट्टहास लगाया। मनुष्य होकर आप मुझ देव को नियंत्रित करेंगे, वह भी काल भैरव को। आपका काल समीप आ गया है। मैं तो पृथक अभी मेरा वाहन स्वानी आपने भयानक दांतों से आपके शरीर के टुकड़े कर बीच नोच खाएगा। मैंने अपने राम, कबीर ने अपने राम का ध्यान किया, फिर पूछा, कहाँ है आपका कुत्ता? मैं तो स्वयं राम का कुत्ता हूँ, आपका कुत्ता मेरे सामने कहाँ टिकेगा? काल भैरव ने घूम कर देखा, उनका कुत्ता कहीं नहीं था। कबीर काल भैरव गुर्जे बोलिए, आप भी जादूगरी पर उतर आए, चमत्कार पर, किधर छिपा दिया मेरे कुत्ते को? मैं जादूगर बाजीगर नहीं, कबीर ने कहा, मेरा राम ही सबसे बड़ा जादूगर है और वही संपूर्ण ब्रह्मांड को अपने इंगित मात्र से नचा रहा है। आपका कुत्ता काशी पहुँच चुका है। कबीर, आज्ञा कीजिए, कबीर ने विनम्रता से कहा, आप पर राम की सचमुच अत्याधिक कृपा है। आप कृपया मेरी सवारी वापस मंगाइए, मैं काशी का कोतवाल पाँव पैदल काशी पहुंचूँगा तो बाबा विश्वनाथ को क्या मुँह दिखाऊँगा? कहा ना, मैं शिव अथवा आपके बाबा विश्वनाथ को नहीं मानता। वे जिसके उपासक हैं, मैं उसी का हूँ, राम का। हम दोनों सहधर्मी हो सकते हैं, पर मैं शिवाधीन नहीं। मंगाना हो तो आप अपने भोले शंकर पशुपति से ही अपने उस पशु को मंगा लीजिए, स्वान को। सवारी भी चुनी तो क्या कुत्ता, आपकी पसंद की भी दाद दाद देनी पड़ेगी। मेरे लिए किए ये नहीं होगा। काल भैरव ने थोड़ी सी अब अनुनय के साथ कहा, तो मैं बुलाता हूँ आपकी सवारी स्वान को। आप पहले कालदेव को यहाँ बुलाइए और उसको दी गई संपूर्ण शक्ति को वापस लीजिए। ऐसा ही होगा, भैरव ने कहा, और थोड़ी देर पश्चात जंजीरों में जकड़ा कालदेव वहाँ प्रकट हो गया। उसी के साथ साधुओं को संतृप्त करने वाला वह वात्र चक्र भी समाप्त हो गया। कबीर ने साधु मंडली की ओर दृष्टि दौड़ाई। वे अब प्रसन्नता से नृत्य हो राम राम का संकीर्तन कर रहे थे। मुझे जंजीर में क्यों जकड़ा गया? कालदेव ने आते ही पूछा। तुम्हारी अति के फलस्वरूप, काल भैरव ने कहा, तुम मेरे द्वारा प्रदत्त शक्ति का दुरुपयोग कर रहे हो। वे सभी वैष्णव हैं, कालदेव उखड़ा। ये बंग भूमि में सारे शाक्तों को वैष्णव बना देंगे। इससे क्या अंतर आता है? आता है इससे शिव की अवमानना होगी, शक्ति की भी, काली की भी, कालदेव बोल गया। गलत है, काल भैरव बोले, मैं शिवांश हूँ, शिव को मुझसे अधिक तुम नहीं जानते। तुम स्वयं रामोपासक हो। अगर कबीर लोगों को रामोपासक पासक बना रहे हैं तो कोई अनर्थ नहीं कर रहे, इन्हें अपना काम करने दो। मेरे रहते यह नहीं हो सकता, कालदेव ने कठोरता से कहा। यह मेरी आज्ञा है, काल भैरव बोले। मैं इसके अनुपालन के लिए विवश नहीं हूँ, कालदेव भाव गर्जना हुई। कहिए, मेरी बिल्ली और मुझे से मैं आऊँ? तुम क्या बोलते हो उसका पता है? भैरव की भक्ति टेढ़ी हुई। पता है, मैं केवल आपके भरोसे नहीं हूँ, मैंने शिव की भी उपासना की है, आप मेरा कुछ नहीं बिगाड़ सकते, कालदेव उखड़ा। मैं शिवांश हूँ, कालदेव ने गगनभेदी गर्जना की। देवताओं के भी प्राण अवश्य कंठगत हो गए होंगे। इतना कहकर काल भैरव ने अपने ललाट पर बल दिया, वहां से उनका तीसरा नेत्र खुला और उससे निसृत अग्नि लपटों से कालदेव देखते देखते भस्म हो गया। अब प्रभु, काल भैरव ने हाथ जोड़े, आपकी कृपा का आभारी हूँ। कबीर साहब ने कहा, अब मेरे साधु स्वतंत्रता से घूम फिर सकते हैं। आप तो सर्वसमर्थ हैं, भैरव बोले, इतना कुछ तो आप ही कर सकते थे।
इसके लिए मुझे आहूत करने की क्या आवश्यकता थी? थी, कबीर ने कहा, मैं आपके अधिकार क्षेत्र में दखल देना नहीं चाहता था। मैं भी आपकी ही तरह काशीवासी हूँ। आपकी कोतवाली की कदर नहीं करूँ, पर आपके अधिकार को अपने हाथ में लूँ, यह नहीं शोभता। यह आपकी महान अनुकंपा है। अब चलूँ, क्या आपका आदेश है? अवश्य, पर एक शर्त है। क्या? अब से आप भी रामोपासना करेंगे, इससे आपकी शक्ति भी बढ़ेगी। आखिर आपने मुझे भी अपना शिष्य बना लिया, कहकर काल भैरव एक भयानक मुस्कान मुस्कुराए और जोड़ा, आपका आदेश अनु अलंघनीय है। मैं भी रामोपासक बन जाऊं, बनता हूं। अब आशुतोष भी राम राम भजते हैं तो मैं किस गली में हूँ? भैरव गली में, कहकर कबीर साहब मुस्कुराए। मेरा तात्पर्य भैरव मंदिर गली में था। आप काशी लौटे तो मैं आपके दर्शनार्थ उपस्थित होऊंगा। काल भैरव बोले, कृपा होगी। अब मैं कबीर चौरा को छोड़कर कहीं नहीं जा, जाना चाहता। उम्र भी हो गई है, नहीं तो मैं स्वयं आपके यहाँ आता। नहीं नहीं, यह अनर्थ नहीं हो सकता, मैं ही आपके यहाँ आऊँगा। मुझे सवारी भी जो है, भी जो है। काल भैरव अब मुद्रा में बोले, भैरव जी कहिए, मैं ये नहीं समझ पा रहा हूँ कि इतने जीवों के रहते आपने कुत्ते।